दोस्तों, आज हम pan card जो यूज़ कर रहे हैं वो हमारा बैंक अकाउंट से भी लिंक है, आधार कार्ड से भी लिंक है। और अगर किसी व्यक्ति को आपका pan card मिल जाए तो वो किस तरह के फ्रॉड आपके pan card के साथ कर सकता है, क्या आप ये बात जानते हैं? दोस्तों, आज इसी बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आपके pan card से कितने तरह के फ्रॉड हो सकते हैं, कैसे आप उनसे बच सकते हैं। दोस्तों, मेरा नाम है साहिल, आप देख रहे हैं b visitor. और अगर आपको सभी तरह के फ्रॉड जानने हैं तो दोस्तों चैनल के अंदर प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी गई है, आप वहां से सारे फ्रॉड टाइप्स देख सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर किसी को आपका pan card कहीं मिल जाए तो वो आपकी सिबिल रिपोर्ट निकाल सकता है। वो किसी की भी हो सकती है, जैसे कि इक्विफैक्स, एक्सपीरियन, ट्रांसयूनियन। दोस्तों, इस तरह के जो क्रेडिट ब्यूरोज हैं ये इन्फॉर्मेशन देते हैं। अगर आपका pan card किसी को मिलता है तो वो ये डिटेल निकाल कर आपके जितने अकाउंट्स हैं या आपके क्रेडिट कार्ड्स हैं जो लोन ले रखे हैं वो डिटेल्स निकाल सकता है और उसका मिसयूज़ कर सकता है। दोस्तों, इस तरीके से आपको अपने pan card को गिरने से या गुम होने से बचाना है। दोस्तों, pan card को हर जगह देना जरूरी नहीं है। आप अपने pan card की जगह ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर आईडी प्रमाण के रूप में, जो आइडेंटिटी के रूप में भी दे सकते हैं। तीसरा पॉइंट यहाँ पर यह है कि आपको जब किसी भी किसी को pan card दे रहे हैं, चाहे वो कोई कंपनी है या कोई व्यक्ति है, ये जरूर चेक कर ले कि जिस व्यक्ति को आप दे रहे हैं वो एक प्रमाणित यानी कि लीगल पर्सन है, और दूसरा जिस भी संस्था को आप दे रहे हैं वहां पर फोटोकॉपी जब आप दे रहे हैं उसके ऊपर अपने सिग्नेचर, डेट साइन करके दे, ताकि वो दोबारा से कहीं और यूज ना किया जा सके। तो कुछ साइटें ऐसी भी होती हैं जहां पर आपको अपना नाम, कुछ डिटेल्स डालनी होती हैं। दोस्तों, हर एक साइट पर अपना नाम, डिटेल्स मत डालें। दोस्तों, उस तरह की डिटेल्स यूज करके आपके pan card को ट्रैक किया जा सकता है, इससे भी आपको बचना है। दोस्तों, कभी-कभी आपको ऐसे ऐसे लोग भी मिलते होंगे जो कहते होंगे हम आपको लोन दिलवा देंगे, ऋण दिलवा देंगे, और आप उसको अपने डॉक्यूमेंट शेयर कर देते हैं। दोस्तों, ऐसे लोगों से बचें। अगर आप उनको अपनी ये डिटेल्स शेयर कर देते हैं, इसका यूज़ करके आपके नाम पर लोन लिया जा सकता है और आप एक दुविधा में फंस सकते हैं। pan card जब आप अपने किसी फ़ोन में रख रहे हैं और आपने गैलरी में सेव कर दिया है और गलती से वो फ़ोन गुम हो गया, तो दोस्तों आपके जो डिटेल्स है उस pan card से निकाल कर उसका यूज़ किया जा सकता है। तो दोस्तों, इस तरह की चीज़ें अपने फ़ोन में ना रखें तो अच्छा है।
अब इसके अलावा आपको किसी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपने pan card की डिटेल्स डालनी ज़रूरी है, मैंडेटरी है, तो आप डाल सकते हैं, लेकिन कंडीशंस हैं। इसमें आपको सबसे पहले चेक करना है पोर्टल का एड्रेस, यानी कि वहाँ पर H T T P S लिखा होना चाहिए, एस मतलब सिक्योरिटी, तब आप वहाँ पर जो है उसका यूज़ कर सकते हैं, पैन कार्ड डिटेल्स डाल सकते हैं। दोस्तों अब इससे अगला जो फ्रॉड है वो सबसे इंपॉर्टेंट है। होटल के अंदर भी आपके pan card के साथ फ्रॉड हो सकता है। आपका pan card कहीं गिर गया और किसी ने वो उठाकर यूज़ कर लिया, वो होटल में चेक इन कर लेगा उसी pan card की आइडेंटिटी इंफॉर्मेशन देकर, और बाद में अगर उस होटल में उस कमरे में कुछ गलत होता है तो दोस्तों आपकी आइडेंटिटी के आधार पर आपको ही पकड़ा जाएगा। दोस्तों इससे आपको बचना है। अब अगर आपके pan card से कोई आभूषण यानी कि ज्वेलरी खरीद ले, दोस्तों हम जब भी कभी ज्वेलरी खरीदते हैं तो एक लिमिट तक ही हम खरीद सकते हैं, अगर उससे ज़्यादा खरीदनी है तो हमें pan card वहां देना होता है। दोस्तों अगर आपका pan card इस तरीके से ज़्यादा आभूषण खरीदने के लिए यूज़ किया गया तो समझ लीजिए आपके नाम पर ही वो लीगल जो है नोटिस जारी होगा कि आपने इतनी शॉपिंग कैसे कर ली। तो दोस्तों इस तरीके से भी ये फ्रॉड हो रहा है, आपको इससे बचना है। अब ये सारे frauds मैंने आपको बता दिए हैं। बचने का सिर्फ तरीका जो मैंने आपको बीच-बीच में बताया, मैं आपको फाइनली बता देता हूं। pan card अगर गुम हो जाए तो सबसे पहले उस pan card की जो है आपको रिपोर्ट करनी है नियर बाय, जहां भी आप पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट कर सकते हैं, या जो pan card की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर आप नया pan card अप्लाई कर दीजिए और पुराने वाला कैंसिल हो जाएगा। दोस्तों इसके अलावा किसी भी ऐसी ऑफिशियल वेबसाइट, कंपनी, किसी व्यक्ति को अपने pan card की इंफॉर्मेशन मत दें जिससे कि उसका मिसयूज़ होकर आपके नाम पर काफ़ी सारी चीज़ें जो है इशू हो जाए और आप बाद में आपको पछताना पड़े। I hope दोस्तों मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए होंगे। अगर फिर भी किसी व्यक्ति को कोई डाउट है pan card से रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में उसका नाम लिख सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।